Hello friends, tricks for all students में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस video में हम the world after 1945 के chapter 6 का पार्ट टू देखने जा रहे हैं, Beijing student movement 1989। Friends, Beijing China की राजधानी है। फ्रेंड्स, चाइना में लोकतंत्र नहीं पाया जाता है, वहाँ पर कम्युनिस्ट शासन लागू है, यानी कि चाइना में केवल एक ही राजनीतिक दल है जिसका नाम है कम्युनिस्ट पार्टी। इसके अलावा चाइना में दूसरा राजनीतिक दल नहीं पाया जाता है, जिस कारण से चाइना में लोकतंत्र भी नहीं पाया जाता है। तो उन्नीस सौ नवासी के अप्रैल महीने में लोकतंत्र तथा स्वतंत्रता की मांग करते हुए बीजिंग विश्वविद्यालय के छात्रों तथा कुछ अन्य लोगों के द्वारा एक आंदोलन चलाया गया, लोकतंत्र तथा स्वतंत्रता की मांग करते हुए, और ये आंदोलन बढ़ता ही गया, जिससे चाइना की मुसीबतें बढ़ती ही गई। और चाइना की सरकार ने इस आंदोलन को समाप्त करने के लिए तीन से चार जून की मध्य रात्रि को तियानमेन एक जगह है जहां पर प्रदर्शनकारी इकट्ठा होते थे, तो वहां पर एक बड़े पैमाने पर सैनिकों को इकट्ठा किया गया और चार जून की सुबह को उन प्रदर्शनकारियों पर अंधाधुंध गोलियां चलाई गई, जिस कारण से ये Beijing student movement पूरी तरह समाप्त हो गया। तो एक बड़े नरसंहार के साथ ये स्टूडेंट मूवमेंट समाप्त हुआ था और चार जून उन्नीस सौ नवासी की घटना को तियानमेन स्क्वायर हत्याकांड नाम दिया गया, जो कि मानवता विरोधी थी। तो फ्रेंड्स, इस Beijing student movement को डिटेल में समझते हुए हम बात करेंगे चाइना की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि की। फ्रेंड्स, अगर हम चाइना के मध्यकालीन इतिहास को देखें तो 1600 के मध्य से 1912 तक चाइना में किंग राजवंश यानी कि किंग डायनेस्टी का शासन था। इसे मंचू राजवंश भी कहा जाता है। 1911 के से 1912 के बीच सिन्हाई क्रांति हुई चाइना में, जिस कारण से ये राजवंश वहाँ पर समाप्त हो गया और चाइना में राजतंत्र समाप्त हो गया। इसके बाद चीन गणराज्य स्थापना की ओर अग्रसर हुआ। मतलब जब चीन में क्रांति हुई और राजवंश समाप्त हो गया तो चीन एक रिपब्लिक स्टेट बनने की ओर आगे बढ़ा, एक स्वतंत्र सरकार बनाने की स्थापना की ओर आगे बढ़ा। बट यहाँ पर राजनीतिक उथल-पुथल के कारण यहाँ पर एक राजनीतिक अस्थिरता कायम रही, जिसके कारण चीन में शासन का एक प्रॉपर पूरा पूरी तरह एक सिस्टम तैयार नहीं हो पाया और चीन एक पूरी तरह गणराज्य की स्थापना नहीं कर पाया। इसी बीच द्वितीय विश्व युद्ध हुआ उन्नीस सौ उनतालीस में, और द्वितीय विश्व युद्ध में चीन जापान के कब्जे में आ गया। मतलब द्वितीय विश्व युद्ध में जापान ने चीन पर आक्रमण किया और चीन के कई क्षेत्रों पर जापानी कब्जा हो गया। बट द्वितीय विश्व युद्ध में जापान की बुरी तरह हार हुई, जिस कारण से जापान को चीन को छोड़ना पड़ा। बट 1946 से चीन में गृहयुद्ध शुरू हो गया और यह गृहयुद्ध उन्नीस में समाप्त हुआ और उन्नीस सौ उनचास में कम्युनिस्ट पार्टी ने चीन पर नियंत्रण स्थापित किया और माओ त्से तुंग के नेतृत्व में पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना की स्थापना की गई। मतलब उन्नीस सौ उनचास में कम्युनिस्ट पार्टी का शासन स्थापित हुआ चीन में और उसके अध्यक्ष थे माओ त्से तुंग। ये 1976 तक इस पार्टी के अध्यक्ष के रूप में इन्होंने कार्य किया। इन, इस पार्टी के अध्यक्ष का मतलब है कि चीन के सबसे शक्तिशाली व्यक्ति के रूप में इन्होंने यहाँ कार्य किया। और इस प्रकार उन्नीस सौ उनचास में पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना की स्थापना की गई। मतलब चाइना को एक रिपब्लिक स्टेट बताया गया। रिपब्लिक का मतलब होता है कि जहाँ का अध्यक्ष, जहाँ का सबसे बड़ा व्यक्ति चुनाव के जरिए चुनकर आता है। बट जैसा कि हम जानते हैं कि ये रिपब्लिक मात्र कहने भर का रिपब्लिक है चाइना, असली में वहाँ पर रिपब्लिक जैसी कोई चीज़ पाई नहीं जाती है। इसके साथ ही माओ त्से तुंग 1976 तक अध्यक्ष के रूप में चाइना में, कम्युनिस्ट पार्टी के अध्यक्ष के रूप में चाइना में काम किया इन्होंने और कई सारी नीतियाँ बनाई जिससे कि देश को डेवलप किया जा सके। बट काफ़ी हद तक इनकी जो नीतियाँ थी वो विफल रही, जिसके कारण 1980 के दशक में चीन की जो अर्थव्यवस्था थी वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई और नौकरियों में लगातार हो रही कमी और गरीबी में लगातार हो रही वृद्धि, इसके अतिरिक्त महँगाई लगातार बढ़ती ही जा रही थी और जो चाइना की मुद्रा है उसकी, उसका जो मूल्य है वो घटता ही जा रहा था। तो इन सभी कारणों के कारण नागरिकों में असंतोष बना हुआ था और अर्थव्यवस्था चीन की खराब हो चुकी थी। और इसी कारण से चीन ने, क्योंकि चीन एक साम्यवादी देश है जो समाजवाद को बढ़ावा देता है, बट क्योंकि अर्थव्यवस्था खराब हो गई थी इसलिए सीमित रूप में चीन में पूंजीवाद को शुरू किया गया, मतलब पूंजीवाद को बढ़ावा दिया गया। अब पूंजीवाद को बढ़ावा देने के बाद भी नागरिकों में सामान्य असंतोष बना रहा, मतलब नागरिकों को संतुष्टि नहीं हुई। इस कारण से 1980 के दशक में से ही समय-समय पर चाइना की सरकार का विरोध किया गया। उन्नीस सौ नवासी के वसंत तक विश्वविद्यालय के छात्रों और अन्य लोगों की राजनीतिक और आर्थिक सुधार की इच्छा बहुत बढ़ गई थी। विश्वविद्यालय के छात्र और जो बुद्धिजीवी थे वो चाहते थे कि लोकतंत्र की स्थापना होनी चाहिए चाइना में। इसके अलावा जो आम लोग थे, जो आम नागरिक थे, उनका तो मानना था कि जो आर्थिक मुद्दे हैं चाइना के, आर्थिक सुधार हैं, उसमें बढ़ोतरी होनी चाहिए और आर्थिक समस्या से निपटना चाहिए जल्द से जल्द। तो विश्वविद्यालय के छात्रों और बुद्धिजीवियों ने लोकतंत्र की मांग करते हुए और आम लोगों ने आर्थिक सुधारों की मांग करते हुए आंदोलन में हिस्सा लिया और उन्नीस सौ नवासी में ये आंदोलन हुआ। विरोध का तात्कालिक कारण था। अब कारण क्या था विरोध का तात्कालिक? इसका एक कारण था हु याओबांग की मृत्यु।
हु याओबांग चीन के एक नेता थे जो कम्युनिस्ट पार्टी के ही एक नेता थे। इनको कम्युनिस्ट पार्टी ने इनके पद से हटा दिया था। कम्युनिस्ट पार्टी का कहना था कि जब चीन में लोग सरकार का विरोध कर रहे थे तब हु याओबांग उनका सही तरह से दमन नहीं कर रहे थे या कोई सही कार्यवाही उस विरोध को दबाने के लिए नहीं कर रहे थे, जिस कारण से इन्हें इनके पद से हटा दिया गया। 18 अप्रैल उन्नीस सौ नवासी को हु याओबांग की तस्वीरें लेकर बीजिंग से तियानमेन चौक तक मार्च निकाला गया। ये मेनली 18 अप्रैल उन्नीस सौ नवासी से इस आंदोलन की शुरुआत हो रही है, बीजिंग छात्र आंदोलन की। तियानमेन चौक बीजिंग में ही एक जगह है, तो वहाँ तक एक मार्च निकाला गया और छात्रों ने लोकतांत्रिक सरकार बनाने का आह्वान किया। 4 मई को से एक सार्वजनिक आवास की मांग और भी मजबूत हो गई। मई के मध्य तक हजारों लोग इसमें शामिल हो गए। मतलब शुरू शुरू में आंदोलन विश्वविद्यालय के छात्रों ने शुरू किया था, बट धीरे धीरे इसमें कई सारे लोग शामिल हो गए और आंदोलनकारियों की जो संख्या थी वो लगातार बढ़ती ही चली गई। इसी के साथ सरकार और आंदोलनकारी के बीच में एक वार्ता हुई जो कि विफल रही। सहमति दोनों के बीच में ही नहीं बनी, इस कारण से जो वार्ता थी, बातचीत थी, वो विफल हो गई, जिस कारण से छात्रों ने और आंदोलनकारियों ने एक नई नीति अपनाई। 13 मई को कई छात्र भूख हड़ताल पर चले गए और इसके साथ ही पूरे चीन में हमले और विरोध प्रदर्शन होने लगे जगह-जगह। 17 मई को 1 लाख से अधिक लोगों ने तियानमेन चौक पर भीड़ जमा की। मतलब एक बहुत बड़ी संख्या में भीड़ 17 मई को तियानमेन चौक पर इकट्ठा हुई, जिसके कारण चीन ने मार्शल लॉ घोषित कर दिया, जो कि विफल ही रहा। अब ऐसा इसलिए किया गया था कि इस दौरान सोवियत संघ के नेता चीन का दौरा कर रहे थे और ये आंदोलनकारी लगातार विरोध प्रदर्शन कर रहे थे, जिसके कारण उनकी यात्रा में रुकावट हो रही थी। जो सोवियत संघ के नेता थे उनकी यात्रा में रुकावट हो रही थी और इसी कारण से चीन ने मार्शल लॉ लगाया, बट ये मार्शल लॉ ज़्यादातर विफल ही रहा। और कुछ नेताओं को प्रदर्शनकारियों के लिए सहानुभूति भी थी। जो सरकार के अंदर ही कुछ नेता थे उनको प्रदर्शनकारियों के लिए सहानुभूति थी कि किस तरह से प्रदर्शनकारी उनके देश में लोकतंत्र की स्थापना के लिए आंदोलन कर रहे हैं। तो कई नेताओं ने, कई प्रेस कंपनियों ने उनकी मदद भी की। अगली बड़ी घटना 4 जून उन्नीस सौ नवासी को घटी। चीनी सैनिक 3 से 4 जून की रात को तियानमेन चौक पहुंचे। एक बड़ी संख्या में चीनी सैनिक 3 से 4 जून की मध्य रात्रि को तियानमेन चौक पर पहुंचे, जहां पर बहुत बड़ी संख्या में प्रदर्शनकारी इकट्ठा होते थे। और अगली ही सुबह पीपल्स लिबरेशन आर्मी PLA जो चाइना की आर्मी है उसने पूरे दिन निहत्थे नागरिकों और छात्रों के ऊपर गोलीबारी की और इस तरह ये प्रदर्शन समाप्त हुआ। ऐसे निहत्थे लोगों पर गोलाबारी की गई, फायरिंग की गई, जिनके हाथ में कोई भी हथियार नहीं था, जो सिर्फ अपने देश में लोकतंत्र या स्वतंत्रता की स्थापना के लिए आंदोलन कर रहे थे। आंदोलनकारी यही चाहते थे कि उन्हें बोलने की स्वतंत्रता मिले, प्रेस की स्वतंत्रता मिले और लोकतंत्र की स्थापना हो, ताकि चाइना के नागरिकों को एक सही मायने में स्वतंत्रता हासिल हो सके, अधिकार हासिल हो सके। बट चाइना की कम्युनिस्ट पार्टी ने, कम्युनिस्ट सरकार ने इस आंदोलन को एक नरसंहार के द्वारा समाप्त किया। चाइना की आर्मी की इस गोलाबारी यानी कि फायरिंग के कारण हजारों निहत्थे लोगों की जानें गई, बट चाइना से कभी भी एक सही इन्फॉर्मेशन हमें नहीं मिलती है। और हुआ भी यही कि चाइना से अभी तक इसकी एक सही इन्फॉर्मेशन नहीं मिली है कि कितनी लोगों की जानें गई। और अगर हम बात करें इस आंदोलन के समाप्त होने की, तो इसके कई कारण बताए जाते हैं, जैसा कि इस आंदोलन में नेतृत्व का अभाव था और ये आंदोलन केंद्रीकृत था, मतलब कि ये आंदोलन गांव तक नहीं फैला था, ग्रामीण इलाकों से इसका ज़्यादा संबंध नहीं था। इसके साथ ही मीडिया जैसे रिसोर्स की कमी थी इस आंदोलन के पास। तो इन सभी कारणों के कारण भी ये आंदोलन समाप्त हुआ। तो फ्रेंड्स, फिलहाल इस video में इतना ही, और अगर आपको video पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और इस video को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.